अस्सलाम वालेकुम। M T H six zero one के लेक्चर सेवन को आज हम डिस्कस करेंगे, जिसमें कि हमने पर्ट मॉडल को डिस्कस करना है। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और बेल का आइकन प्लीज़ ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस वेल इन टाइम मिलती रहें। Thank you. तो अब हम प्रोसीड करते हैं अपने टॉपिक की तरफ। कल के लेक्चर में हमने डिस्कस किया था critical path method C P M, और हमने देखा था कि सीपीएम क्या चीज़ है। वो एक डिटर्मिनिस्टिक टेक्निक थी, वो एक एक्टिविटी ओरिएंटेड आपके पास एक टेक्निक थी। आज हम बात करेंगे पर्ट मॉडल की। पर्ट जो है ये एक इवेंट ओरिएंटेड टेक्निक है और इसमें अनसर्टेनिटी का बहुत ज़्यादा अमल दखल है, इसलिए हम इसको प्रोबेबिलिस्टिक टेक्निक्स भी कहते हैं, यानी कि प्रोबेबिलिटी के ऊपर इसमें डिसीजंस लिए जाते हैं, एस्टिमेशंस की जाती है, और जहाँ पे भी हमारे पास चीज़ें फिक्स्ड ना हों, इवेंट्स फिक्स्ड ना हों, वहाँ पे हम पर्ट मॉडल को यूज़ करते हैं ओ आर प्रोसेस को कैलकुलेट करने के लिए। This is a probabilistic technique. अब पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि जब हमने critical path find out किया था तो हमें हर एक्टिविटी की ड्यूरेशन गिवन थी कि इत-, ये एक्टिविटी जो है ये इतना टाइम लेगी, ये इसके बाद फिनिश हो जाएगी और फिर नेक्स्ट एक्टिविटी स्टार्ट होगी। जहाँ पे हमें प्रोजेक्ट के अंदर एक्टिविटीज़ की ड्यूरेशंस गिवन ना हो और उसको हमने एस्टिमेट करना हो तो हम पर्ट मॉडल यूज़ करते हैं। बेसिकली हम इसको यूज़ करते हैं टू कैलकुलेट और estimate the duration if the duration of the activities are not given. और ज़्यादातर इसका यूज़ जो है वो एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ के अंदर है और इसको पर्टिकुलरली रिसर्च और डेवलपमेंट के प्रोग्राम्स में ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और ये चीज़ मैंने पहले भी बहुत दफ़ा बताई हुई है कि पर्ट का नाम आते ही आपके जहन में अनसर्टेनिटी का कॉन्सेप्ट आ जाना चाहिए कि इसमें कोई चीज़ भी फिक्स्ड और सर्टन नहीं है। तो पर्ट डील करता है अनसर्टन एलिमेंट्स और कंडीशन को, और आज हम देखेंगे कि पर्ट की कैलकुलेशंस हमने किस तरह करनी है। अब चूंकि पर्ट के अंदर टाइम जो है वो, अ, आपका फिक्स्ड नहीं है, आपको ड्यूरेशन गिवन नहीं है, तो टाइम इसका मतलब है कि वेरी करेगा, चेंज होगा। तो इसीलिए एक्टिविटी टाइम जो है पर्ट मॉडल के अंदर वो एक रैंडम वेरिएबल है, यानी कि वो वेरी करता है और वो कोई भी वैल्यू जो है उसको ले सकता है। अब इस पर्ट मॉडल के अंदर जैसे हमने सीपीएम मेथड के अंदर टाइम्स पढ़े थे, अर्लीस्ट टाइम, लेटेस्ट टाइम, उस तरह पर्ट मॉडल के अंदर भी टाइम की एक एक्टिविटी है जिसके लिए तीन तरह के टाइम मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जिनको आप हम डिटेल से स्टडी करेंगे और वही फॉर्मूले में यूज होंगे। पर्ट का बेसिक फार्मूला जो है जिससे हम कैलकुलेशन करते हैं।
इसमें सबसे पहले है टी एम, जिसे हम मोस्ट लाइकली टाइम बोलते हैं। मोस्ट लाइकली टाइम आपके पास क्या चीज़ है कि जब आपने एक प्रोजेक्ट को प्लान किया है तो उस प्रोजेक्ट का जो भी सुपरवाइज़र है, इंचार्ज है, हेड इंजीनियर है, उस प्रोजेक्ट को डील करने वाला है, उससे आप पूछेंगे कि जी ये प्रोजेक्ट आपके ख्याल में कितना टाइम लेगा। वो एक नॉर्मल कंडीशंस को जहन में रखते हुए, अनसर्टेनिटीज़ के अलावा नॉर्मल कंडीशंस को जहन में रखते हुए आपको बताएगा। सपोज आपने एक बिल्डिंग बनानी बनवानी है तो आप उसका जो भी इंजीनियर है या ठेकेदार है, आप उससे टाइम स्पैन लेंगे कि मुझे एस्टीमेट दे दीजिए कि आप कितनी देर में इस बिल्डिंग का काम फिनिश कर लेंगे। वो आपको सीक्वेंस बाय सीक्वेंस तो नहीं बताएगा कि जी इतनी देर में मैं स्ट्रक्चर खड़ा करूंगा, फिर मैं उसके ऊपर प्लास्टर होगा, फिर उसके बाद पेंट होगा। वो आपको एक टोटल टाइम ड्यूरेशन देगा कि जी मौसम ठीक रहा, हालात फेवरेबल रहे तो मैं इसके लिए तीन महीने लूंगा या चार महीने लूंगा। ये एक नॉर्मल डिसीजन है जो वो अपने एक्सपीरियंस की बेस पे आपको देगा कि जी मैं पहले भी ऐसे प्रोजेक्ट बहुत सारे कर चुका हूँ, नॉर्मली ये इतना ही टाइम लेते हैं। तो उस टाइम को जो एस्टीमेट को वो आपको देगा उसको हम मोस्ट लाइकली टाइम बोलते हैं, जिसको हम टी एम से डिनोट करते हैं। दूसरी चीज़ जो है आपके पास वो है पेसिमिस्टिक टाइम, टी पी से हम इसको डिनोट करते हैं। और पेसिमिस्टिक टाइम एस्टीमेट क्या है? This is the best guess, ये एक गेस है ऑफ द मैक्सिमम टाइम, उस टाइम का कि ज़्यादा से ज़्यादा ये प्रोजेक्ट कितना टाइम ले सकता है, उसका ये एक गेस है। ये सारे गेस करदा टाइम है, क्योंकि हमने अभी पढ़ा है कि पर्ट मॉडल आपको फिक्स्ड वैल्यू नहीं देता, अनसर्टेनिटी है, आप बात एस्टिमेशन या प्रोबेबिलिटी की बुनियाद पे करते हैं। तो ये एक बेस्ट गेस है जो आपको मैक्सिमम टाइम बताता है जो उस एक्टिविटी या प्रोजेक्ट को परफॉर्म करने के लिए चाहिए हो under the most adverse circumstances. Adverse का मतलब क्या है? अनफेवरेबल, यानी वो सर्कमस्टेंसेस, हालात जो नॉर्मल नहीं है, नॉर्मल कंडीशंस नहीं हैं, वो आपके लिए फेवरेबल नहीं है, जिसे आप मुश्किल हालात भी कहते हैं। उनको जहन में रखते हुए अगर आप डिसीजन आपको लेते हैं कि जी ये प्रोजेक्ट जो है अगर इसमें कुछ गड़बड़ भी आ गई, हालात बदल भी गए, कुछ मसला भी आ गया, उन कंडीशंस को देखते हुए भी मैं एक गेस देता हूं कि जी मैक्सिमम टाइम इसको इतना लग जाएगा, तो this time is called pessimistic time. Pessimistic time जो है उसको हम टीपी से डिनोट करते हैं। अब अनफेवरेबल या एडवर्स सर्कमस्टांसेस क्या हो सकते हैं? वो कुछ भी हो सकते हैं। इन्होंने यहाँ पे तीन डिस्कस किए हुए हैं। Supply of material not in time, कई दफ़ा मटेरियल टाइम पे नहीं बनता, जैसे स्ट्राइक्स हो जाती हैं, ये ईंटों के भट्टे वाले स्ट्राइक कर देते हैं, आपको ईंटें टाइम पे नहीं पहुंचती, ऑब्वियसली आपका प्रोजेक्ट वहाँ पे स्टॉप करना पड़ेगा आपको। Similarly non cooperation from the workers, workers कई दफ़ा हड़ताल पे चले जाते हैं कि जी हमारी वेजेस इंक्रीज करें, या कोई भी इश्यूज हो सकते हैं। तीसरी चीज़, पेंडेमिक जिस तरह आ गई थी आपके सामने, ये कोविड की वजह से सारा कुछ बंद रहा है, सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं ये अनफेवरेबल कंडीशंस है ना, ये एडवर्स सर्कमस्टेंसेस हैं। इसी तरह ट्रांसपोर्टेशन के अरेंजमेंट्स जो हैं, वो भी कई दफ़ा इफेक्टिव नहीं होते, इसमें वेदर कंडीशंस आ जाती हैं, आपको टाइमली वो मटेरियल नहीं पहुंच पाता। तो इस किस्म की अगर सर्कमस्टेंसेस हो जाएं तो उनको जहन में रखते हुए जो टाइम हम देते हैं, एक गेस देते हैं मैक्सिमम टाइम का, उसको हम पेसिमिस्टिक टाइम बोलते हैं। तो pessimistic time is the longest time the activity would required, यानी ज़्यादा से ज़्यादा अगर हालात ख़राब भी हो जाएं तो जो टाइम एक एक्टिविटी लेगी उसको हम पेसिमिस्टिक टाइम बोलेंगे और उसको हम टीपी से डिनोट करते हैं। ठीक हो गया जी। अब इसके अलावा तीसरी चीज़ जो तीसरा टाइम है that is optimistic time, T O से जिसको डिनोट करते हैं हम। वो क्या चीज़ है? Optimistic time is the smallest time estimate, यानी ऑप्टिमिस्टिक होके आप एक एस्टिमेट लगा रहे हैं कि कम से कम मुद्दत क्या है जिसमें मैं ये प्रोजेक्ट जो है ये कंप्लीट कर लूँगा। और इसकी कंडीशन क्या है कि जी मेरे हालात एक्सेप्शनली वेल जाएं, यानी नॉर्मल से भी बेहतरीन जाएं, मेरा इक्विपमेंट, मेरा जो मैन पावर है, हर चीज़ जो है वो अबव एवरेज हो, एक्सेप्शनल हो, तो उसके लिए जो आप एस्टिमेट देते हैं दैट इज़ ऑप्टिमिस्टिक टाइम, जो स्मॉलेस्ट टाइम होता है किसी भी प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने का। तो ये तीनों टाइम्स आपके माइंड में अगर क्लियर हो गए हैं तो अब हम आगे चलते हैं। अब इन तीनों टाइम्स को हमने फॉर्मूले में यूज़ करके एक एस्टिमेटेड टाइम ड्यूरेशन निकालनी है किसी भी प्रोजेक्ट की किसी भी एक्टिविटी को करने के लिए। और ये पूरा जो आपका प्रोसेस है ये बीटा डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर बेस करेगा, क्योंकि वो एक रीजनेबल अप्रॉक्सीमेशन है इस चीज़ को सॉल्व आउट करने के लिए। और बीटा डिस्ट्रीब्यूशन यूनिमॉडल होती है और ये फाइनाइट नॉन नेगेटिव होती है और इसके एंड पॉइंट्स जो हैं वो ज़रूरी नहीं है कि सिमेट्रिकल ऑल हों। ये सारी बीटा डिस्ट्रीब्यूशन की स्टैट्स पढ़ने वाले स्टूडेंट्स को इसकी थोड़ी बहुत समझ होगी। और इसमें यह है कि इसमें कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी होती हैं जो प्रोजेक्ट में सिर्फ एक दफ़ा हो रही होती हैं, बार बार रिपीट नहीं हो रही होती। कोई ऐसा हालात बन गए कि एक दफ़ा वो काम हो गया, ज़रूरी नहीं कि वो दोबारा रिपीट हो। तो इसलिए हम पास्ट के डेटा से ये चीज़ कलेक्ट नहीं कर सकते कोई भी इंफॉर्मेशन के कैसे हमने इस प्रोजेक्ट को लेके चलना है। तो इसको हम फॉर्मुलेट करते हैं और फॉर्मूले के थ्रू एक एक्सपेक्टेड टाइम ड्यूरेशन जो है उसको कैलकुलेट करते हैं। और इसका फॉर्मूला बड़ा आसान है और वो गिवन है, दैट इज़ टी ई यानी estimated time is equal to T naught, T O जिसे हम बोलते थे optimistic time, plus four T M plus T P divided by six. ये फार्मूला है जिससे आप टाइम ड्यूरेशन जब आपको गिवन नहीं होगी एक्टिविटीज़ की तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं। अब टाइम जो है वो एक हाई वेरिएबल है इसके अंदर। होता क्या है कि जब आपके पास बहुत लार्ज टाइम एस्टिमेट्स हों तो आपकी एवरेज वैल्यू अफेक्ट होती है। ये हमने पहले भी स्टैट्स के स्टूडेंट्स को पता होगा कि जब बहुत लार्ज डेटा हो तो मीन इतनी इफेक्टिव मेजर नहीं होती, उसके लिए हमें वेरिएबिलिटी के मेजर्स को देखना पड़ता है, जिसमें स्टैंडर्ड डेविएशन जो होती है वो बेहतर होती है, बेहतर मेजर होती है। तो जब इस किस्म का डेटा आ जाए तो उसके लिए हमें एक एस्टिमेटेड स्टैंडर्ड डेविएशन भी चाहिए और वेरिएंस भी चाहिए। तो उसके लिए एस्टिमेटेड जो स्टैंडर्ड डेविएशन है, जिसको हम एस टी से डिनोट करते हैं, उसका फार्मूला भी T P minus T O divided by six है और एज you know variance इसका स्क्वायर होता है, तो variance is the square of this formula. I hope ये फार्मूलाज और कैलकुलेशंस आपको क्लियर हो गई होंगी। आगे 2.4.1 टॉपिक है expected length of a critical path. अब इसके अंदर पर्ट के अंदर भी हमने देखना है कि critical path क्या है। प्रोजेक्ट तो इसमें भी एक्टिविटी बाय एक्टिविटी चल रहा है ना, बेशक अनसर्टेनिटी आ रही है, लेकिन एक एक्टिविटी ख़त्म होगी तो अगली एक्टिविटी शुरू होगी, तो उसके लिए एक सीक्वेंस होती है एक्टिविटीज़ की। The expected length of a sequence of independent activities is simply the sum of their separate expect, uh, expected lengths. यानी जो अलग-अलग आपने उनकी एक्सपेक्टेड लेंथ्स या उनका टाइम निकाला है, उन सब का सम करेंगे तो आपके पास पूरे प्रोजेक्ट की एक एक्सपेक्टेड लेंथ आ जाएगी। और इसको हम टी ई से डिनोट करते हैं और इस, इसी से हम critical path भी इसका निकालते हैं। सिमिलरली वेरिएंस जो है वो भी सारे अलग-अलग जो इंडिविजुअल एक्टिविटीज़ हैं उनके वेरिएंसेस को जब आप सम करेंगे तो आपके पास टोटल वेरिएंस आ जाएगा पूरे प्रोजेक्ट का। हम यहाँ पे एक एग्जांपल दी हुई है, इसमें आपको एक डायग्राम बना के दी हुई है। अभी आप इसमें देख सकते हैं कि वन से लेके टू एक्टिविटी तक आपके पास तीनों चीज़ें गिवन हैं, वन, वन एंड सेवन। इसमें पहली चीज़ जो है वो आपका ऑप्टिमिस्टिक टाइम होता है, टी ओ। दूसरी चीज़, दूसरा कंपोनेंट जो है वो टी एम है, यानी मोस्ट पॉसिबल टाइम, और तीसरी चीज़ जो है वो टी पी है, यानी कि एक्सपेक्टेड टाइम। इसको आपने फॉर्मूले के अंदर यूज़ करना है और फॉर्मूले के अंदर यूज़ करने के बाद आप सारी कैलकुलेशंस कर सकते हैं। आपका टी ई भी निकल आएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकल आएगी और वेरिएंस भी। नीचे एक टेबल बना हुआ है जिसके अंदर आपको ये सारी कैलकुलेशंस करके दी हुई हैं। सिंपली फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करें आप और आपके पास ये फिगर्स जो हैं वो आ जाएंगे। अब जब आपने इसको देखा, इसके अंदर भी ऑब्वियसली कई रूट्स हैं ना जाने के। एक रूट इसका ये है कि आप वन से टू पे गए, टू से फाइव पे गए और फाइव से सिक्स पे जाके आपकी एक्टिविटी एंड हो गई। दूसरा रूट आप ये ले सकते हैं कि वन से आप थ्री पे गए, उसके बाद थ्री से आप फाइव पे गए और फिर सिक्स पे चले गए। इसी तरह तीसरा रूट जो है वो वन से फोर पे और फोर से सिक्स पे है। अब आपने critical path लेने के लिए लॉन्गेस्ट रूट देखना है। लॉन्गेस्ट रूट का मतलब क्या है कि आपने ये जो एक्सपेक्टेड टाइम ड्यूरेशन निकाला है इसमें जिसका सबसे ज़्यादा एक्सपेक्टेड टाइम होगा, तो हम पहले अपनी एक्टिविटी को देख लेते हैं। सबसे लॉन्गेस्ट जो एक्टिविटी है इसमें वो आपके पास क्या है, वन से लेके थ्री, थ्री से लेके फाइव और फाइव से लेके सिक्स, क्योंकि इनकी ड्यूरेशंस को जब हम ऐड कर रहे हैं तो वो सेवनटीन बन रहा है और हमें पता है कि जिसकी ड्यूरेशन सबसे ज़्यादा हो वही हमारा critical path होता है। सिमिलरली आप इसका वेरिएंस निकालेंगे तो उसमें भी इसी रूट के वेरिएंसेस को आप ऐड कर देंगे तो आपके पास वेरिएंस आ जाएगा और उसका अगर आप अंडर रूट लेंगे तो वो आपके पास उसकी स्टैंडर्ड डेविएशन आ जाएगी। तो ये बड़ी सिंपल सी चीज़ है, I hope you got clear about this. आगे अब हम चलेंगे कि बात करेंगे हम आगे इस चीज़ की कि प्रोबेबिलिटी के अंडर हमने इसको, क्योंकि हम इसको प्रोबेबिलिस्टिक टेक्निक बोल रहे हैं, तो प्रोबेबिलिटी इसको कैसे डील करती है उसको देखने के लिए हमने आगे पढ़ना है। अब कुछ लोग जो हैं वो ये कहते हैं कि जी ये कैलकुलेशंस जो हैं आपका एस्टिमेटेड टाइम या वेरिएंस या स्टैंडर्ड डेविएशन ये यूज़फुल है या नहीं प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के लिए। तो इसका जवाब इन्होंने दिया हुआ है कि these are very useful tools for a project manager. For what? For estimate, estimate करने के लिए, डिसीजंस लेने के लिए ये यूजफुल मेजर्स हैं। ये कैलकुलेशंस जो हैं ये करनी ज़रूरी हैं कि हम एक एस्टिमेटेड टाइम ड्यूरेशन निकालें, उसकी स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करें और उसका वेरिएंस कैलकुलेट करें। अब किसी भी जो एक्टिविटी का टाइम अगर अनसर्टन है तो इसका मतलब है कि वो रैंडम वेरिएबल है जो कोई भी वैल्यू ले सकता है। और अभी हमने तीनों टाइम की टेक्निक्स पढ़ ली हैं, optimistic time, most likely time and pessimistic time. अब इसको हम स्टेटिस्टिक्स के अंदर कैसे डील करेंगे? इसमें हम यूज़ करेंगे नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। ये चीज़ आपने जहन में रखनी है कि अभी हमने critical path मेथड को पढ़ा था तो उसके अंदर हमने सॉरी ये पर्ट मॉडल को जब हमने शुरू किया था तो हमने कहा था कि जी बीटा डिस्ट्रीब्यूशन पे बेस करता है जब आप पर्ट मॉडल बनाते हैं। इसको हम एज ए नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन भी देखते हैं कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में ये कैसे डील करता है। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन स्टैट्स वाले स्टूडेंट्स को अच्छी तरह आइडिया होगा और थोड़ा बहुत मैथ्स वाले भी जानते ही होंगे कि नॉर्मल कर्व होता है, एक बेल शेप्ड सिमेट्रिकल कर्व होता है, total area under the curve is one होता है, फिफ्टी परसेंट आपका right side of the curve होता है और fifty percent left side of the curve होता है। अब इसमें एक स्टैंडर्डाइज्ड वेरिएबल भी हमने पढ़ा था, z is equal to x minus mu over sigma वाला फॉर्मूला आप सबके जहन में होगा। तकरीबन उसी चीज़ को यूज़ करते हुए यहाँ पे हम आ, इस चीज़ के अंदर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को यूज़ करेंगे। आ, ये फॉर्मूला यहाँ पे आपके पास कुछ इस तरह से हो जाएगा, z is equal to t minus T E, यानी जो एस्टिमेटेड टाइम है डिवाइडेड बाय सिग्मा। इसको हम एक एग्जांपल के थ्रू देखते हैं। आपको ये एक एग्जांपल दी हुई है, इसमें उन्होंने आपको प्रोजेक्ट लेंथ जो है वो दी हुई है सेवनटीन और इसको हम आप देख सकते हैं ये कैलकुलेट हुई हुई है। फॉर्मूले के अंदर आप सिग्मा भी आपको दिया हुआ है, उन्होंने थ्री डेज सिग्मा दिया हुआ है और प्रोजेक्ट लेंथ जो है वो सेवनटीन है। इसको आप फॉर्मूले में लगा दीजिए, टोटल जो है वो आपके पास ट्वेंटी डेज है, ट्वेंटी माइनस सेवनटीन ओवर थ्री, इसको आप कैलकुलेट कर लें, आपके पास एक वैल्यू आ जाएगी। उस वैल्यू को आप टेबल में देखें और पॉजिटिव वैल्यू है, टेबल में देख रहे हैं तो टेबुलेटेड वैल्यू को के अंदर आप पॉइंट फाइव को ऐड करेंगे और आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। सिमिलरली अगर आपके पास जो आपकी ड्यूरेशन है वो कुछ कम दी हुई हो या ज़्यादा दी हुई हो और नेगेटिव में आ जाए आपके पास, इसी एग्जांपल को आप पूरा देखेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा, नेगेटिव में आ जाए तो आपने पॉइंट फाइव में से उसको माइनस कर देना है। ये एक सिंपल सी एग्जांपल है, आप उसको इजीली देख सकते हैं। इसमें आपको आगे भी एक एग्जांपल दी हुई है जिसमें आपको जॉब्स दी हुई हैं और ड्यूरेशंस दी हुई हैं। उसमें उन्होंने ड्यूरेशंस ऑप्टिमिस्टिक टाइम भी कैलकुलेट करके दिया हुआ है, मोस्ट लाइकली भी और पेसिमिस्टिक भी। आपने प्रोजेक्ट नेटवर्क बनाना है जो कि मेरा ख्याल है अब आपके लिए बाएं हाथ का खेल है। एक फ्लो डायग्राम बनानी है, उसका critical path निकालना है, वो भी एक इंतहाई आसान चीज़ है। फॉर्मूले में डाल के आप उसका एक्सपेक्टेड टाइम कैलकुलेट करेंगे और जिसका ड्यूरेशन सबसे ज़्यादा है जिस पाथ का, वो आपका critical path होगा। और उसके बाद उन्होंने इसका सी पार्ट दिया हुआ है कि अप्रॉक्सीमेट प्रोबेबिलिटी आपने निकालनी है that the jobs on the critical path will be completed by the due date of 42 days। इसमें आपको 42 डेज का उन्होंने ड्यू डेट दिया हुआ है। इसको भी सिंपली आपने वो जो स्टैंडर्ड वेरिएबल z था उसके फॉर्मूले में लगाना है, टेबल में देखना है और 0.5 को ऐड कर देना है and you will get the desired results। ये बहुत आसान सी एग्जांपल्स हैं, होपफुली आप इनको इजीली कर लेंगे। अब नेक्स्ट चीज़ जो है वो हमारे पास आ जाती है Resource Scheduling और रिसोर्स लेवलिंग। अब ये क्या चीज़ है, रिसोर्सेज क्या चीज़ है? जब भी कोई प्रोजेक्ट आप शुरू करते हैं तो उसके अंदर आपको पता होता है कि मेरे पास इतने रिसोर्सेज हैं। फ़र्ज़ करें आपने घर बनाना शुरू करना है तो आप सोचते हैं कि जी ये मेरा प्लॉट है और मेरे पास इतने लाख हैं और ये इसमें से मैं मैनेज कर सकता हूँ कि नहीं, मेरे रिसोर्सेज क्या हैं। तो ये चीज़ जो है इसमें आप रिसोर्सेज को शेड्यूल करते हैं कि मैंने इसमें क्या चीज़ें ले सकता हूँ। फिर आप प्रायोरिटीज सेट करते हैं कि क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास पैसे थोड़े हैं तो आप घर को इतनी इतना फिनिश कर लेते हैं कि आप उसमें शिफ्ट हो सकें और बाकी का काम आप आहिस्ता आहिस्ता साथ कर सकते हैं। उसमें आप अपनी प्रायोरिटीज सेट करते हैं कि जी इस वक्त पेंट होना ज़रूरी है या खिड़कियाँ लगनी ज़रूरी हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ होगी ऑब्वियसली वो आप पहले करेंगे। तो सफिशिएंट रिसोर्सेज जो हैं वो आपके पास होंगे तो ही आप प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर सकेंगे। इसमें आपकी मैन पावर भी आ जाती है, आपका सरमाया भी आ जाता है, कैपिटल मशीन्स भी आ जाती हैं, सब चीज़ें। उन रिसोर्सेज को आपने डिवाइड कैसे करना है, इस चीज़ को हम रिसोर्स लेवलिंग या रिसोर्स एलोकेशन के तौर पे डिस्कस करेंगे। अब हम इसमें देखेंगे कि ह्यूरिस्टिक टेक्निक क्या है। टेक्निक जो है, ह्यूरिस्टिक का वर्ड इन्होंने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। A heuristic can be defined as a guide or method of reducing search in a problem solving situation. Heuristic क्या चीज़ है? वो एक फ्लेक्सिबल या प्रैक्टिकल शॉर्टकट है जो आपका क्विक डिसीजंस लेने में काम आता है कि जल्दी में आपने डिसीजन लेना है और वो रिलायबल भी होना चाहिए वो, और वो शॉर्टकट भी होना चाहिए। ज़्यादातर बिजनेसमैन जो है वो इस टेक्निक को यूज़ करते हैं अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, क्योंकि बिजनेस में आपको डिसीजंस जल्दी लेने पड़ते हैं, उसमें आप इतना डिले नहीं कर सकते कि आपकी मार्केट बैठ जाए या दूसरे मसाइल शुरू हो जाएं। तो बिजनेसमैन जो हैं वो इस ह्यूरिस्टिक टेक्निक को यूज़ करते हैं। इसकी एक एग्जांपल उन्होंने दी हुई है क्लासिक मैनेजमेंट। इसका उसको डिफाइन करते हैं। To handle only exceptional problems and let the subordinates decide on routine matters. यानी छोटे मोटे जो मसले आ रहे हैं वो जो सबऑर्डिनेट्स हैं आपके वो खुद ही डिसीजंस लेके उनको देखते रहें, और जो कोई एक्सेप्शनल प्रॉब्लम आ गई है जो कि एक्सपेक्टेड नहीं थी या बहुत बड़े लेवल की है तो उसके लिए आपने उसको डील करना है। तो ये चीज़ है। अब आजकल बहुत सारे ह्यूरिस्टिक प्रोग्राम्स जो हैं वो आ चुके हैं मार्केट में, जिसको यूज़ करते हुए लोग डेवलप कर लेते हैं अपने प्रोग्राम्स वगैरह को। इसमें दो चीज़ें हैं, वो ह्यूरिस्टिक प्रोग्राम्स या तो रिसोर्स लेवलिंग प्रोग्राम्स होंगे या रिसोर्स एलोकेशन प्रोग्राम्स होंगे। इनमें क्या फ़र्क है? रिसोर्स लेवलिंग के तो नाम से ही जाहिर है कि आपके पास जितने रिसोर्सेज हैं उनको आपने इक्वली लेवल करके डिस्ट्रीब्यूट कर देना है सारी एक्टिविटीज़ के अंदर। एक कांस्टेंट लेवल आपने करना है, रखना है उन रिसोर्सेज का। जैसे कि इन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि resource requirements, manpower और money power are kept at a constant level by altering the start time of the different activities. आप ये कर सकते हैं कि आप उन रिसोर्सेज को इक्वली डिवाइड कर दें, एक कांस्टेंट लेवल उनका बना दें। इसके लिए आप एक्टिविटीज़ के स्टार्ट टाइम को ऑल्टर कर सकते हैं, क्योंकि सारी एक्टिविटीज़ की ड्यूरेशन तो सेम नहीं है ना, किसी की ज़्यादा है किसी की कम है। लेकिन जब आपने रिसोर्सेज इक्वल एलोकेट करने हैं, लेवल उनको देना है रिसोर्सेज का, तो आप उसका स्टार्ट टाइम एक्टिविटी का जो है वो आपको चेंज करना पड़ेगा। लेकिन इससे आपकी प्रोजेक्ट ड्यूरेशन को या जो उन एक्टिविटीज़ की सीक्वेंस थी उनको नहीं चेंज होना चाहिए, उन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। ये इन्होंने यहाँ पे मेंशन भी किया हुआ है, but at the same time the project duration and the sequence are not violated, यानी उसके टोटल टाइम पे और जो सीक्वेंस है एक्टिविटीज़ का वो डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज़ आ जाती है रिसोर्स एलोकेशन प्रोग्राम। एलोकेशन के नाम से जाहिर है कि आपने रिसोर्स को एलोकेट कैसे करना है, जो भी अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उनको एलोकेट कैसे करना है। तो इसमें आप रिसोर्सेज को एलोकेट करते हैं shortest project schedule consistent with fixed resource limits के जी इतने ही रिसोर्सेज इस एक्टिविटी को हम दे सकते हैं, इससे ज़्यादा हम नहीं दे सकते। ये रिसोर्स लेवलिंग और रिसोर्स एलोकेशन की बात थी। अब रिसोर्स एलोकेशन जो है वो पीरियड बाय पीरियड होती है, ठीक है ना। अब देखें, आप जब देखते हैं कोई बिल्डिंग बन रही होती है तो उसमें वो पूरी बिल्डिंग की ईंट या ब्रिक्स जो है वो इकट्ठी बाहर नहीं रख सकते ऑब्वियसली ना, रोड पे इतनी जगह होती है, रास्ता ब्लॉक हो जाता है, तो वो टाइम बाय टाइम आपको ईंटें और सीमेंट और बाकी का जो इक्विपमेंट है वो पहुंचता है। तो उसमें ये होता है मोस्ट प्रोबेबली वो सबसे पहले कहते हैं कि जी हमने इसकी फाउंडेशन बनानी है, बुनियादें, तो हम उतनी सी ईंटें यहाँ डिलीवर करा लेते हैं, क्योंकि बुनियादें बना के हमें कुछ दिन उसे छोड़ना भी है, पानी भी देना है या और जो भी उनके मेथड्स हैं, तो वो पीरियड बाय पीरियड रिसोर्सेज को एलोकेट किया जाता है।
तो इसलिए रिसोर्सेज की एलोकेशन जो है वो हर एक्टिविटी के हिसाब से होती है और essential elements are determining which jobs are to be scheduled and which are to be postponed. और अगर आपके पास रिसोर्सेज थोड़े हैं तो आपने अपनी प्रेफरेंस देखते हुए देखना है कि जी किस एक्टिविटी को मैं पोस्टपोन कर सकता हूँ कुछ अरसे के लिए और किसको मैंने लाजमी करना ही करना है। ये वही मिसाल जो मैंने आपको पहले दी थी कि अगर आपके पास पैसे थोड़े हैं और आप अपने घर बना रहे हैं और उसमें शिफ्ट होना चाहते हैं तो आप उसको ये मैनेज करते हैं कि जी मैं फ़िलहाल जो है इसको प्लास्टर नहीं करवाता दीवारों को, या मैं पेंट नहीं करवाता, या फ़र्श भी जो है अगर मैं उसके ऊपर मार्बल ना लगवाऊं तो कच्चा फ़र्श भी चल जाएगा, लेकिन ऑब्वियसली घर में खिड़कियां और दरवाजे आपकी ज़रूरत हैं। आप ये तो नहीं करेंगे ना कि जी मैं पहले इस पर पेंट करवा लेता हूँ या प्लास्टर, खिड़कियाँ दरवाजे बाद में लगते रहें। तो आप अपनी प्रायोरिटी देखेंगे और क्रिटिकल जॉब फाइंड आउट करेंगे कि इस रिसोर्सेज के अंदर मैंने पहले क्या काम करना है। तो उसी हिसाब से आप अपनी उसको डील करेंगे एक्टिविटीज़ को कि कौन सी मैं पोस्टपोन कर सकता हूँ और कौन सी जो है मैंने अर्लीस्ट करनी है। तो जो जॉब आपकी मोस्ट क्रिटिकल होगी उसको आप सबसे पहले स्केड्यूल करेंगे। अब रिसोर्स एलोकेशन जो है इसमें तीन रूल्स हैं जो आपने फॉलो करने हैं। उसमें पहला रूल क्या है, the resources are to be allocated in the order of time. Time का ऑर्डर ज़रूर जहन में रखना है। Start on the first day and schedule all possible jobs then the second day. पहले आप एक दिन की स्केड्यूल करेंगे जॉब्स कि आज के दिन का मेरा टास्क ये है, वो एंड होगा, फिर आप सेकंड डे की स्केड्यूल करेंगे, यानी period by period, time by time. ये उसकी पहली आपके पास रूल है रिसोर्स एलोकेशन का। दूसरी चीज़ क्या है, when several jobs compete for the same resource preference should be given to the job with least slack. जब बहुत सारी जॉब जो हैं वो इकट्ठी हुई हैं और आपने देखना हो कि मैंने प्रेफरेंस किसको देनी है, तो आपने प्रेफरेंस उस जॉब को देनी है जिसका स्लैक सबसे कम हो। स्लैक क्या चीज़ थी? फ्लोट। फ्लोट क्या चीज़ थी? हमने पिछले चैप्टर के अंदर डिस्कस किया था, पिछले लेक्चर के अंदर, कि फ्लोट क्या चीज़ थी। किसी सेम जॉब का आपका जो अर्लीस्ट स्टार्ट टाइम और लेटेस्ट स्टार्ट टाइम था, उनका डिफरेंस जो था वो स्लैक था। तो जो जिसका सबसे मिनिमम स्लैक होगा ना, उसको आपने प्रेफरेंस देनी है कि ये काम मैंने पहले करना है इस जॉब को। तीसरी चीज़ क्या है, द नॉन क्रिटिकल जॉब्स जो आपके क्रिटिकल रूट पे नहीं आ रही, जो नॉन क्रिटिकल जॉब्स हैं, शुड बी रीस्केड्यूल्ड। उनको आप रीस्केड्यूल कर सकते हैं दोबारा से कि मैं इसको फिलहाल पोस्टपोन कर देता हूँ, मैं इसको बाद में रीस्केड्यूल करूंगा, so that the resources would be free for the scheduling the critical jobs, ताकि वो रिसोर्सेज जो हैं जिनकी कमी है आपके पास वो आप यूज़ कर सकें उन जॉब्स के लिए जो ज़्यादा अर्जेंट हैं, जिनको आपने क्रिटिकल जॉब्स डिफाइन किया हुआ है। तो ये तीन रूल्स जो हैं ये आपने जहन में रखने हैं जब भी कभी आप रिसोर्सेज को एलोकेट करेंगे। अब आ, इसके आगे आपको दो बड़ी आसान।
और प्रैक्टिस के लिए इनको कर भी लीजिएगा। आई होप कि अब आपके पास एक बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट आ गया है कि आपने कैसे पर्ट को कैलकुलेट करना है, कैसे आपने critical path को फाइंड आउट करना है, उसकी डायग्राम कैसे बनानी है। तो होपफुली ये सारा अच्छी तरह आपको क्लियर हो गया होगा। एंड विद दिस हमारा चैप्टर टू जो है ये कंप्लीट हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। और इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम नेटवर्क की दोनों टेक्निक्स जो हैं वो हमने पढ़ ली हैं, जिसमें पर्ट और सीपीएम था। अब इसके अलावा जो दूसरी टेक्निक ओआर की दी गई थी उसमें एक इन्वेंट्री कंट्रोल था, उसको इंशाल्लाह ताला हम अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। और आफ्टर दैट फिर उसके बाद हमारी जो तीसरी टेक्निक थी जिसमें आपकी लीनियर प्रोग्रामिंग थी उसको भी देखेंगे। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।